दिल्ली पर पूरी तरह क्रान्तिकारियों का अधिकार था सम्राट बहादुर्शा जफर, बेगम जीनत महल, सेनपती बख्त खाम और कुछ अन्य नेताओं की सलाह से शासन का काम चल रहा था लेकिन दूसरी तरफ दिल्ली के बाहर कमपनी सरकार की सेना का भारी जमार था वो दिल्ली पर दुबारा अधिकार करने की पूरी कोशिश का रहे थे पर क्रान्तिकारी सेनाई उन्हें लगातार पीछे भेज रही थी दिल्ली पर अधिकार करने के लिए कमपनी की सेना को पाँच दलों में बाटा था प्रधान सेनापती विल्सन के नित्रत्व में पहले तीन दलों ने कश्मीरी गेट से प्रवेश करने की तैयारी की चौथा दल लेकर मेजर रीड काबुली दर्वाजे पर पहुचा और सबजी मंडी की तरफ से बढ़ने की योचना बनाई आखिर 14 सितंबर 1857 को सूर्योदय होते ही जर्नल निकलसन कश्मीरी गेट के पास दिवार की और बढ़ा तभी इधर से क्रांती कारियों ने गोले बरसाने शुरू कर दिवार के नीचे अंग्रेजों की सेना भारी संख्या में मारी गई लेकिन जर्नल निकलसन ने इसकी परवा नहीं की एक जगा दिवार कुछ टूट चुकी थी निकलसन ने वहाँ पर सीड़ी लगवा दी वो दिवार कूट कर शहर के अंदर जाना चाहता था आखिर निकलसन गोलों और गोलियों की पहुचार की परवा न करता हुआ दीवार पर चड़ गया और शहर के भीतर जा पहुंचा उसके बाद तो भारी संख्या में अंग्रेज सेने अंदर पहुच गया कश्मिरी गेट पर घवासान लड़ाई शुरू हो गया आखिर अंग्रेज सेनिकों ने कश्मिरी गेट का एक हिस्सा उड़ा दिया इससे कर्नल कैंप बेल भी अपनी सेना लेकर शहर के अंदर आ गया सबजी मंडी के पास क्रांतिकारी सेना ने मेजर रीच की सेना का मुकाबला किया वहां भी घमासान लड़ाई हुई कर्नल कैंप बेल की सेना जामा मस्जिद की ओर बढ़ी मस्जिद में उस समय कई हजार मुसल्मान जमा थे उन्हें पता चल गया कि अंग्रेज मस्जद उड़ाना चाहते हैं वो सब अपनी तलवारे लिए मुकाबले के लिए निकल पड़े अंग्रेज में उन पर गोलियां चलाई काफी लोग मारे गए पर इस से उनका होसला नहीं चूटा इतिहासकार लिखते हैं कि मुसल्मानों ने जिस फुर्टी से आक्रमन किया उससे कंपनी के बंदू भरी सिपाही खबरा गया उन्हें दुबारा बंदू के भरने का मौका है नहीं मिला करनल केंप बेल भी खायल हो गया दिल्ली में हुए 14 सितंबर के संग्राम के बारे में अंग्रेज लेखक मानते हैं कि सन 57 की क्रांति का ये सबसे भयंकर संग्राम था उस दिन कंपनी के 66 अफसर और 1104 सिपाही मारे गए जबकि करीब 1500 क्रांतिकारी शहीद हुए थे 15 से 24 सितंबर तक दिल्ली की चप्पा चप्पा भूमी पर क्रांतिकारियों ने अंग्रेजों से संग्रश किया इसके बाद दिल्ली का तीन चौथाई शहर अंग्रेजों के कबजे में आ गया जगा जगा इमार्तों पर फिर से ब्रिटिश छंडा लहराने लगा उधर 19 सितंबर की रात सेनपती बख्त खां सम्राठ बहादुशा जफर से मिला उसने बादश्या की हिम्मद बंधाई और कहा दिल्ली हाथ से निकल जाने पर भी अभी हमारा कुछ नहीं बिगड़ा है तमाम मुल्क में आग लगी हुई है कि आप अंग्रेजों से हार मत मानिये आप मेरे साथ दिल्ली से निकल चलिए आखरी जीत हमारी होगी टीक है बहादूर तुम कल सबेरे हमें मिलो उधर बख्त खांग गया और इधर इलाही बख्ष बाश्या के पास आया इलाही बख्ष बाश्या का समधी था परन्तु धन के लोप में अंग्रेजों से मिलकर बाश्या को दिल्ली से बाहर जाने से रोक रहा था हुजूर अब बगावत के काम्याब होने की कोई सुरत नज़र नहीं आती बख्त खांग के साथ जाने में आपको सिवाय तकलीफों के कुछ हाथ नहीं आएगा मेरी मानी आप यहीं रह जाएए मैं वायदा करता हूँ कि अंग्रेजों से मिलकर सब बाते साथ कर दूँगा आप पर कोई आच नहीं आने दूँगा अगले दिन सविरे समराच बहादुशा हुमायों के मखबरे में गए बख्त खां को वही मिलने के लिए बुलाया गया मखबरे के पूरवी दर्वाजे की तरफ यमुना नदी के किनारे बख्त खां की फौश पड़ी हुई थी पूर्वी दर्वाजे से ही बख्थ खां बहादो शाह से मिलने के लिए आया बख्थ खां दिल्ली से निकल कर क्या हम महफूज रह सकेंगे हुजूर आपका इखबाल बुलंद है दिल्ली को तो छोड़िए मुल्क के तमाम मिलाखों में आप के लिए इज़त है और वहां आप महफूज रहेंगे लेकिन इलाही बख्ष तो आप उसकी बातों में मत आईए हुजूर वो फिरंग्यों से मिला हुआ है मैंने अपनी फोश तैयार कर ली है आप फॉरन निकल चलिए कोई आपका बाल बाका नहीं कर सकता बख्थ खां मुझे तुम पर पूरा यकीन है ठीक है मैं थोड़ी देर में तुम्हारे साथ चलूँगा बख्थ खां के जाते ही इलाही बख्ष फिर पहुँच गया सारे मुल्क में फिरंगियों ने मार काट मचा रखी है आज नहीं तो कल आप पर मुसीबते आ जाएंगी मेरी मानी फिरंगियों से दोश्ती करने में ही भलाई है हुजूर बुड़ा बाश्शा अजीब पशोपेश में पढ़ गया अभी इलाही बख्ष अपने दाओं पेच चली रहा था कि बख्ष पहुच गया अरे यह फिर यहां टपका हुजूर मैं आपका रिष्टेदार हूँ बहला मैं आपसे क्यूं दगा करूँगा लेकिन ये बख्ष बठान है मुगलों से अपनी कौम का पुराना बदला चु ठेहरो ये क्या पागलपन है बहादूर मुझे तेरी हर बात का यकीन है और मैं तेरी हर राय को दिल से पसंद करता हूँ मगर जिस्म की पुवत ने जवाब दे दिया है इसलिए मैं अपना मामला तक्दीर के हवाले करता हूँ मुझे को मेरे हाल पर छोड़ दो और बिस्मिल्लाह करो हमारी फिक्र मत करो अपने फर्ज को अंजाम दो बाश्या की बातें सुनकर बख्थ खां का दिल चूट गया वो करदन नीची करके पूर्वी दर्वाजे से बाहर निकलाया फिर तो इलाही बख्ष को मौका मिल गया वो फॉरन कैप्टन हटसन के पास पहुंचा सहाब देर मत कीजिए यही मौका है बख्थ खां को बाधिशा ने नराज करके भेज़ दिया है आप पश्यम के दर्वाजे से चलकर फॉरन बाधिशा को गिरफतार कर लीजिए सहाब फिर इलाही बख्ष लपक कर बाधिशा के पास पहुंच गया पीछे पीछे हटसन बहादुशा को गिरफतार करने पहुंचा वो उसे देखकर हैरान रह गये बाधिशाह ने अब इलाही बख्ष की सारी चाल समझ ली थी उन्होंने नफ्रत से उसकी और देखकर कहा कैप्टन हटसन ने समराठ बहादुर्शा जफर बेगम जीनत महल और शहजादे जमाबख्त को गिरफतार कर लिया और उन्हें लाकर लाल कले में कैद कर दिया इसके बाद फॉरन ही कंपनी के बड़े अक्सरों की मीजिंग ही कैप्टन हटसन और जर्नल बिलसन की राय थी कि समराठ बहादुर्शा को फॉरन मार डालना चाहिए लेकिन कंपनी के बड़े अक्सरों ने कहा कि इससे देश के हालात और ज़्यादा बिगर सकते हैं इसलिए उन्हें कैद ही रखा जाए अधर हुमाईयों के मकबरे में बादशाह के दो बेटे मिर्जा मुगल और मिर्जा अक्तर सुल्तान और पोता अबुबकर अभी मौजूद थे ये लोग तै नहीं कर पाए थे कि वो किधर जाए इलाही बख्ष को जैसे ही ये बात मालूम हुई तो वो भाग कर कैप्टन हट्सन के पास पहुंचा उसने हट्सन से कहा आप फॉरन चलकर बादशाह के बागी दो बेटों और पोतों को गिरफतार कर लिजे वो लोग संत मगबरे में पहुंचा और तीनों शहजादों को गिरफतार कर लिया इलाही बख्ष ने उन्हें उस वक्त यही भरोसा दिलाया कि वो जैनल विल्सन से उनकी जान बख्षवा देगा अब हट्सन तीनों शहजादों को बग्गी में बिठा कर शहर की ओर ले चला अंग्रेज सैनिक सवार बग्गी को घेर कर चल रहे प्लाएं